friends, मैं रमन कुमार आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग विज्ञान से आने वाले कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्नों का अध्ययन करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक करिएगा और सब्सक्राइब करके जाइएगा। तो आइए चलते हैं वीडियो की तरफ और देखते हैं आज का पहला प्रश्न। आज का हमारा पहला प्रश्न है, ताम्र एवं टीन के मिश्र धातु को क्या कहते हैं? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है पीतल, दूसरा ऑप्शन है ड्यूरालुमिन, तीसरा ऑप्शन है कांसा, चौथा ऑप्शन है सोल्डर। तो दोस्तों, ताम्र एवं टीन के मिश्र धातु को कांसा कहते हैं। ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, कौन सा अधातु कमरे के ताप पर द्रव होता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है पारा, दूसरा ऑप्शन है एल्यूमिनियम, तीसरा ऑप्शन है ब्रोमीन, चौथा ऑप्शन है तांबा। तो दोस्तों, वह अधातु जो कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में होता है ब्रोमीन कहलाता है। ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं, सीसा और टिन की मिश्र धातु को कहते हैं। चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है स्टील, दूसरा ऑप्शन है उपधातु, तीसरा ऑप्शन है गन मेटल, चौथा ऑप्शन है सोल्डर। तो दोस्तों, सीसा और टिन की मिश्र धातु को सोल्डर कहते हैं। ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं, कार्बन का कौन सा अपरूप अधिक कठोर होता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है ग्रेफाइट, दूसरा ऑप्शन है हीरा, तीसरा ऑप्शन है कोयला, चौथा ऑप्शन है काजल। तो दोस्तों, कार्बन का अपरूप जो अधिक कठोर होता है उसे हीरा कहते हैं। ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं, कॉपर को वायु में जलाने पर कौन सा यौगिक बनता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है कॉपर हाइड्रोक्साइड, दूसरा ऑप्शन है कॉपर हाइड्राइड, तीसरा ऑप्शन है कॉपर ऑक्साइड, चौथा ऑप्शन है कुछ नहीं। तो दोस्तों, कॉपर को वायु में जलाने पर कॉपर ऑक्साइड बनता है। ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, सिलिका क्या है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है उपधातु, दूसरा ऑप्शन है धातु, तीसरा ऑप्शन है अधातु, चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों, सिलिका उपधातु होती है। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, धातु को पीट कर पत्थर बनाना आसान है, यह धातु के किस गुणधर्म को बतलाता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है कठोर कठोरता, दूसरा ऑप्शन है अधातुवर्धनीयता, तीसरा ऑप्शन है चालकता, चौथा ऑप्शन है सक्रियता। तो दोस्तों, धातु को पीटकर पत्थर बनाना आसान होता है, यह धातु के अधातुवर्धनीयता के गुण को बतलाता है। ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, अगर किसी मिश्र धातु में एक धातु पारद है तो इसे क्या कहते हैं? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है पारद मिश्र धातु, दूसरा ऑप्शन है आयरन मिश्र धातु, तीसरा ऑप्शन है अमलगम, चौथा ऑप्शन है जिंक मिश्र धातु। तो दोस्तों, अगर किसी मिश्र धातु में एक धातु पारद है तो इसे अमलगम कहते हैं। ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, लोहे पर भाप की अभिक्रिया से कौन सा गैस उत्पन्न होती है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है हाइड्रोजन गैस, दूसरा ऑप्शन है ऑक्सीजन गैस, तीसरा ऑप्शन है अमोनिया गैस, चौथा ऑप्शन है नाइट्रोजन गैस। तो दोस्तों, लोहे पर भाप की अभिक्रिया से हाइड्रोजन गैस उत्पन्न होती है। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं, निम्न में से कौन सा गुण कार्बनिक यौगिकों में प्राय नहीं होता? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है जल में विलेयता, दूसरा ऑप्शन है निम्न द्रवणांक, तीसरा ऑप्शन है ज्वलनशीलता, चौथा ऑप्शन है ये सभी। तो दोस्तों, वह गुण जो कार्बनिक यौगिकों में प्राय नहीं होता वह है जल में विलेयता। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, जस्ता के अयस्क हैं। चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है जिंक ब्लेड, दूसरा ऑप्शन है बॉक्साइट, तीसरा ऑप्शन है सोडियम क्लोराइड, चौथा ऑप्शन है सिनाबार। तो दोस्तों जस्ता का जो अयस्क होता है उसका नाम है zinc blade, option A correct होगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, इस्पात में कितना प्रतिशत कार्बन है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है तीन प्रतिशत, दूसरा ऑप्शन है चार प्रतिशत, तीसरा ऑप्शन है दो प्रतिशत, चौथा ऑप्शन है पाँच प्रतिशत। तो दोस्तों इस्पात में दो प्रतिशत कार्बन होती है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, कौन सा धातु जल में डालने पर तैरने लगता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है कैल्शियम, दूसरा ऑप्शन है निकेल, तीसरा ऑप्शन है मैग्नीशियम, चौथा ऑप्शन है पोटेशियम। तो दोस्तों वह धातु जो जल में डालने पर तैरने लगती है वह है कैल्शियम, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, एक धातु के टुकड़े से पतले तार खींचे जा सकते हैं, यह धातु के किस गुणधर्म के लिए उत्तरदायी है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है तन्यता, दूसरा ऑप्शन है कठोरता, तीसरा ऑप्शन है अधातुवर्धनीयता, चौथा ऑप्शन है चालकता। तो दोस्तों धातु के टुकड़े से पतले तार बनाए जाते हैं, यह धातु के तन्यता के गुण को प्रदर्शित करता है, ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, इनमें से कौन सी अधातु चमकीली है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है कार्बन, दूसरा ऑप्शन है आयोडीन, तीसरा ऑप्शन है सल्फर, चौथा ऑप्शन है ब्रोमीन। तो दोस्तों वह अधातु जो चमकीली है वह है ब्रोमीन, ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, धातु के बर्तन में खाना बनाया जाता है क्योंकि यह ऊष्मा का, चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है सुचालक है, दूसरा ऑप्शन है अर्धचालक है, तीसरा ऑप्शन है कुचालक है, चौथा ऑप्शन है चालक और सुचालक दोनों हैं। तो दोस्तों धातु के बर्तन में खाना बनाया जाता है क्योंकि यह ऊष्मा का सुचालक होता है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, कौन सी धातु जल के साथ अभिक्रिया करती है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है सोना, दूसरा ऑप्शन है पोटेशियम, तीसरा ऑप्शन है सिल्वर, चौथा ऑप्शन है लेड। तो दोस्तों वह धातु जो जल के साथ अभिक्रिया करती है उसका नाम है पोटेशियम, ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, आयनिक यौगिकों के गलनांक एवं क्वथनांक। चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है निम्न होते हैं, दूसरा ऑप्शन है उच्च होते हैं, तीसरा ऑप्शन है सामान्य होते हैं, चौथा ऑप्शन है सभी कथन सत्य हैं। तो दोस्तों आयनिक यौगिकों के गलनांक एवं क्वथनांक उच्च होते हैं, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, इनमें से कौन सी धातु द्रव अवस्था में पाई जाती है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है लोहा, दूसरा ऑप्शन है मरकरी, तीसरा ऑप्शन है चांदी, चौथा ऑप्शन है अन्य। तो दोस्तों वह धातु जो द्रव अवस्था में पाई जाती है उसका नाम है मरकरी, ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से किस धातु को कैरोसिन में डुबोकर रखते हैं? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है सोडियम, दूसरा ऑप्शन है मैग्नीशियम, तीसरा ऑप्शन है जिंक, चौथा ऑप्शन है ये सभी। तो दोस्तों वह धातु जो कैरोसिन में डुबोकर रखी जाती है उसका नाम है सोडियम, ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं, निम्न में से कौन धातु पानी में अधातु पानी में डुबोकर रखी जाती है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है सल्फर, दूसरा ऑप्शन है श्वेत फास्फोरस, तीसरा ऑप्शन है लाल फास्फोरस, चौथा ऑप्शन है आयोडीन। तो दोस्तों वह अधातु जो पानी में डुबोकर रखी जाती है उसका नाम है श्वेत फास्फोरस, ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से कौन सी धातु तार के रूप में उपलब्ध है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है कैल्शियम, दूसरा ऑप्शन है मैग्नीशियम, तीसरा ऑप्शन है कॉपर, चौथा ऑप्शन है लेड। तो दोस्तों वह धातु जो तार के रूप में उपलब्ध है उसका नाम है कॉपर। ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। भूपर्पटी में स्वतंत्र अवस्था में पाई जाने वाली धातुएं निम्नलिखित में से कौन है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है एजी, दूसरा ऑप्शन है एमजी, तीसरा ऑप्शन है एएल, चौथा ऑप्शन है जेडएन। तो दोस्तों भूपर्पटी में स्वतंत्र अवस्था में पाई जाने वाली धातुएं निम्नलिखित में से है एजी, ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। निम्न में से कौन अधातु है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है कोबाल्ट, दूसरा ऑप्शन है हाइड्रोजन, तीसरा ऑप्शन है लोहा, चौथा ऑप्शन है सोना। तो दोस्तों हाइड्रोजन एक अधातु है, ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। निम्नलिखित पदार्थों में से कौन विद्युत का कुचालक है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है ग्रेफाइट, दूसरा ऑप्शन है हीरा, तीसरा ऑप्शन है सोना, चौथा ऑप्शन है चांदी। तो दोस्तों निम्न पदार्थों में से कौन विद्युत का कुचालक होगा? उसका नाम है हीरा। ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। एक विद्युत फ्यूज तार की क्या विशेषता होनी चाहिए? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है निम्न गलनांक उच्च विशिष्ट प्रतिरोध, दूसरा ऑप्शन है उच्च गलनांक निम्न विशिष्ट प्रतिरोध, तीसरा ऑप्शन है निम्न गलनांक निम्न विशिष्ट प्रतिरोध, चौथा ऑप्शन है उच्च गलनांक उच्च विशिष्ट प्रतिरोध। तो दोस्तों एक फ्यूज तार की विशेषता होनी चाहिए कि उसका गलनांक उच्च होना चाहिए और उसका विशिष्ट प्रतिरोध निम्न होना चाहिए, अतः ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से प्रक्रियाओं का कौन सा युग्म पौधों को जंतुओं से अलग करता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है श्वसन तथा प्रजनन, दूसरा ऑप्शन है माइटोकॉन्ड्रिया तथा सेंट्रोसोम, तीसरा ऑप्शन है क्लोरोफिल तथा रसधानी, चौथा ऑप्शन है केंद्रक तथा कोशिका कला। तो दोस्तों क्लोरोफिल तथा रसधानी पौधों को जंतुओं से अलग करता है। ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, धूम्रपान से होने वाला प्रमुख रोग है। चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है तपेदिक छह, दूसरा ऑप्शन है कैंसर फेफड़ों का, तीसरा ऑप्शन है अल्सर, चौथा ऑप्शन है अनिद्रा। तो दोस्तों धूम्रपान से होने वाला प्रमुख रोग है कैंसर फेफड़ों का। ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, सजीवों में ऑक्सी श्वसन की प्रक्रिया में कितनी ऊर्जा अवमुक्त होती है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है पाँच सौ तिहत्तर किलो कैलोरी, दूसरा ऑप्शन है छह सौ तिहत्तर किलो कैलोरी, तीसरा ऑप्शन है अट्ठाईस किलो कैलोरी, चौथा ऑप्शन है सात सौ छियालीस किलो कैलोरी। तो दोस्तों सजीवों में ऑक्सी श्वसन की प्रक्रिया में 28 किलो कैलोरी ऊर्जा अवमुक्त होती है। ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारे शरीर के किस अंग के द्वारा अमोनिया को यूरिया में बदला जाता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है यकृत, दूसरा ऑप्शन है वृक्क, तीसरा ऑप्शन है फेफड़े, चौथा ऑप्शन है हृदय। तो दोस्तों यकृत के द्वारा अमोनिया को यूरिया में बदला जाता है। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्राम अवस्था में स्वस्थ व्यक्ति की हृदय की प्रति मिनट धड़कन होती है। चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है बहत्तर, दूसरा ऑप्शन है सत्तर, तीसरा ऑप्शन है पिछहत्तर, चौथा ऑप्शन है अस्सी। तो दोस्तों विश्राम अवस्था में एक स्वस्थ व्यक्ति की हृदय की प्रति मिनट धड़कन बहत्तर होती है। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चूहों के द्वारा फैलने वाला रोग है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है चेचक, दूसरा ऑप्शन है मलेरिया, तीसरा ऑप्शन है प्लेग, चौथा ऑप्शन है तपेदिक। तो दोस्तों चूहों के द्वारा फैलने वाला रोग है प्लेग, ऑप्शन सी यहाँ करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन वायुमंडल की स्वतंत्र नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है नीली हरी शैवाल, दूसरा ऑप्शन है प्रोटोजोआ, तीसरा ऑप्शन है कवक, चौथा ऑप्शन है वायरस। तो दोस्तों नीली हरी शैवाल वायुमंडल की स्वतंत्र नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करता है, ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्वसन के दौरान मनुष्य द्वारा ग्रहण की जाने वाली मुख्यतः गैस है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है ओ टू, दूसरा ऑप्शन है एच टू, तीसरा ऑप्शन है एन टू, चौथा ऑप्शन है सी ओ टू। तो दोस्तों श्वसन के दौरान मनुष्य द्वारा ग्रहण की जाने वाली मुख्यतः गैस है ओ टू मतलब ऑक्सीजन, ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोनाल्ड रोज का संबंध निम्न में से किससे है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है हैजा, दूसरा ऑप्शन है चेचक, तीसरा ऑप्शन है ट्यूबरक्लोसिस, चौथा ऑप्शन है मलेरिया। तो दोस्तों रोनाल्ड रोज का संबंध मलेरिया से है, ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। फसल चक्र के द्वारा मिट्टी में किस तत्व की स्थिरता संभव हो पाती है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है ऑक्सीजन, दूसरा ऑप्शन है हाइड्रोजन, तीसरा ऑप्शन है फास्फोरस, चौथा ऑप्शन है नाइट्रोजन। तो दोस्तों फसल चक्र के द्वारा मिट्टी में नाइट्रोजन तत्व की स्थिरता संभव हो पाती है, ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन संक्रामक रोग नहीं है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है डेंगू, दूसरा ऑप्शन है मलेरिया, तीसरा ऑप्शन है पोलियो, चौथा ऑप्शन है टिटनेस। तो दोस्तों टिटनेस संक्रामक रोग नहीं है, ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ड्यूटीरियम निम्नलिखित में से किसका समस्थानिक है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है हीलियम, दूसरा ऑप्शन है नाइट्रोजन, तीसरा ऑप्शन है हाइड्रोजन, चौथा ऑप्शन है ऑक्सीजन। तो दोस्तों ड्यूटीरियम हाइड्रोजन का समस्थानिक है, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पत्तियों का रंग निम्नलिखित में से किसके कारण हरा होता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है क्लोरोक्वीन, दूसरा ऑप्शन है क्लोरोफॉर्म, तीसरा ऑप्शन है क्लोरोफिल, चौथा ऑप्शन है क्लोरोफ्लोरोकार्बन। तो दोस्तों पत्तियों का हरा रंग क्लोरोफिल के कारण होता है, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवन की मूलभूत इकाई है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है ऊतक, दूसरा ऑप्शन है रक्त, तीसरा ऑप्शन है कोशिका, चौथा ऑप्शन है प्रोटीन। तो दोस्तों जीवन की मूलभूत इकाई है कोशिका, ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्रव्यमान संख्या निम्नलिखित में से कौन कहलाती है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है प्रोटॉन एवं न्यूट्रॉनों की संख्याओं का योग, दूसरा ऑप्शन है इलेक्ट्रॉन एवं प्रोटॉन की संख्याओं का योग, तीसरा ऑप्शन है इलेक्ट्रॉन एवं न्यूट्रॉन की संख्या का योग, चौथा ऑप्शन है इनमें से सभी। तो दोस्तों द्रव्यमान संख्या प्रोटॉन एवं न्यूट्रॉन की संख्या का योग होती है, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुरुत्वाकर्षण बल की अनुपस्थिति में वस्तु का भार निम्न में से क्या होगा? चार ऑप्शन दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है भारहीन, दूसरा ऑप्शन है अपेक्षाकृत ज्यादा भार, तीसरा ऑप्शन है अपेक्षाकृत अल्प भार, चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों यदि गुरुत्वाकर्षण बल की अनुपस्थिति हो जाए तो वस्तु भारहीन हो जाती है, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, शून्य घर्षण बल वाले सतह पर चलना अपेक्षाकृत। चार ऑप्शन दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है आसान है, दूसरा ऑप्शन है मुश्किल है, तीसरा ऑप्शन है असंभव है, चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों यदि घर्षण बल शून्य हो जाए तो ऐसी सतह पर चलना असंभव होता है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, डेंगू रोग का वाहक है। चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है एडिज मच्छर, दूसरा ऑप्शन है क्यूलेक्स मच्छर, तीसरा ऑप्शन है घरेलू मक्खी, चौथा ऑप्शन है एनोफिलीज मच्छर। तो दोस्तों डेंगू रोग का वाहक है एडीज मच्छर, ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, कुत्ता मछली का आवास है। चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है नदी, दूसरा ऑप्शन है तालाब, तीसरा ऑप्शन है झील, चौथा ऑप्शन है समुद्र। तो दोस्तों कुत्ता मछली का आवास होता है समुद्र। कुत्ता मछली को स्कोलियोडोन कहते हैं, इसका जूलॉजिकल नेम होगा स्कोलियोडोन। ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर की जैव रासायनिक प्रयोगशाला है। चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है आमाशय, दूसरा ऑप्शन है यकृत, तीसरा ऑप्शन है आंत्र, चौथा ऑप्शन है वृक्क। तो दोस्तों मनुष्य के शरीर की जैव रासायनिक प्रयोगशाला है यकृत, ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका वेग अधिकतम होता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है हवा, दूसरा ऑप्शन है जलधारा, तीसरा ऑप्शन है ध्वनि, चौथा ऑप्शन है प्रकाश। तो दोस्तों प्रकाश का वेग सबसे अधिक होता है, ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पदार्थ की किस अवस्था में अणुओं के मध्य की न्यूनतम दूरी होती है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है ठोस, दूसरा ऑप्शन है द्रव, तीसरा ऑप्शन है गैस, चौथा ऑप्शन है प्लाज्मा। तो दोस्तों पदार्थ की ठोस अवस्था में उसके अणुओं के मध्य की दूरी न्यूनतम होती है, ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानी में से अशुद्धि, दही से मक्खन, गेहूं से छोटे कंकड़ आदि को अलग करने की क्रिया को क्या कहते हैं? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है मिश्रण, दूसरा ऑप्शन है पृथक्करण, तीसरा ऑप्शन है छानना, चौथा ऑप्शन है ऊर्ध्वपातन। तो दोस्तों पानी में से अशुद्धि, दही, मक्खन, दही से मक्खन, गेहूं से छोटे कंकड़ आदि को अलग करने की क्रिया को पृथक्करण कहते हैं। ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौर सेल द्वारा किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदला जा सकता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है रासायनिक ऊर्जा, दूसरा ऑप्शन है नाभिकीय ऊर्जा, तीसरा ऑप्शन है प्रकाश ऊर्जा, चौथा ऑप्शन है चुंबकीय ऊर्जा। तो दोस्तों सौर सेल के द्वारा प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदला जा सकता है। ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, वातावरण के अनुरूप पौधे एवं जंतुओं में पाए जाने वाले शारीरिक लक्षणों को कहते हैं। चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है अनुकूलन, दूसरा ऑप्शन है परिजीविता, तीसरा ऑप्शन है रूपांतरण, चौथा ऑप्शन है इनमें से सभी। तो दोस्तों वातावरण के अनुरूप पौधे एवं जंतुओं में पाए जाने वाले शारीरिक लक्षणों को अनुकूलन कहते हैं। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलीय जंतुओं में श्वसन होता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है फेफड़ों द्वारा, दूसरा ऑप्शन है पुस्तक फुसफुस द्वारा, तीसरा ऑप्शन है वायुकोश द्वारा, चौथा ऑप्शन है गलफड़ों द्वारा। तो दोस्तों जलीय जंतुओं में श्वसन गलफड़ों द्वारा होता है। ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कथन वायु के संबंध में सही नहीं है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है वायुयान उड़ते हैं, दूसरा ऑप्शन है वायु में भार होता है, तीसरा ऑप्शन है वायु स्थान घेरती है, चौथा ऑप्शन है वायु में रंग होता है। तो दोस्तों वायु के संबंध में जो कथन सही नहीं है वह है कि वायु में रंग होता है, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, छोटी माता एवं रेबीज रोग का कारण है। चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है वायरस, दूसरा ऑप्शन है प्रोटोजोआ, तीसरा ऑप्शन है बैक्टीरिया, चौथा ऑप्शन है निमेटोड। तो दोस्तों छोटी माता एवं रेबीज रोग का कारण वायरस होता है, ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, पीने के पानी में रोगाणु नाशक डालते हैं। चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है पोटेशियम परमैंगनेट तथा क्लोरीन, दूसरा ऑप्शन है पोटेशियम क्लोराइड तथा क्लोरीन, तीसरा ऑप्शन है सोडियम क्लोराइड तथा ऑक्सीजन, चौथा ऑप्शन है पोटेशियम सल्फाइड तथा क्लोरीन। तो दोस्तों पीने के पानी में रोगाणुनाशक डालते हैं, उसका नाम है पोटेशियम परमैंगनेट तथा क्लोरीन, ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, पौधे प्रकाश संश्लेषण द्वारा भोजन बनाते हैं, प्रकाश संश्लेषण क्रिया में निम्न आवश्यक है। चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है ऑक्सीजन, जल, सूर्य का प्रकाश एवं पर्णहरित। दूसरा ऑप्शन है ऑक्सीजन, शर्करा, सूर्य का प्रकाश एवं जल। तीसरा ऑप्शन है कार्बन डाइऑक्साइड, जल तथा सूर्य का प्रकाश एवं पर्णहरित। तीसरा ऑप्शन है कार्बन डाइऑक्साइड, शर्करा, जल एवं सूर्य का प्रकाश। तो दोस्तों प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक है कार्बन डाइऑक्साइड, जल, सूर्य का प्रकाश एवं पर्णहरित। ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट होगा। हम भोजन करते हैं एवं पाचन होता है, इस पचित भोजन के उपयोगी पदार्थों का अवशोषण होता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है आमाशय की दीवारों से, दूसरा ऑप्शन है छोटी आंत्र की दीवारों से, तीसरा ऑप्शन है वृहद आंत्र की दीवारों से, चौथा ऑप्शन है यकृत में। तो दोस्तों हम भोजन करते हैं एवं पाचन होता है, इस पचित भोजन के उपयोगी पदार्थों का अवशोषण होता है छोटी आंत्र की दीवारों से। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। आज की इस वीडियो में हमने विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में आने वाले विज्ञान के कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्नों का अध्ययन किया। तो दोस्तों आज की ये वीडियो कैसी लगी आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, और यदि वीडियो को देखते हुए यहाँ तक पहुँच गए हैं तो आपसे एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा, और जितना ज़्यादा हो सके अपने दोस्तों को वीडियो को शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।